Hello everyone, welcome to Chanakya IAS Academy Patna. जैसा कि आपने देखा कि 69th BPSC PT का एग्ज़ाम हो चुका है और बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं उनका अलग-अलग अपना एक्सपीरियंस रहा है। हालांकि BPSC का क्वेश्चन का लेवल अब बढ़ते जा रहा है, एग्जाम दर एग्जाम उसका जो क्वेश्चन का लेवल है कह सकते हैं पैटर्न में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो इस सेशन में मैं 69th BPSC की पीटी का जो सेट डी है उसका आंसर की आपके सामने लेके प्रेजेंट हूँ। तो आइए देखते हैं कि क्या आपका आंसर होना चाहिए ताकि आप अपने मार्क्स को इवैल्यूएट कर सके और अगर एग्जाम अच्छा गया हो तो नेक्स्ट स्टेप जो है आपका मेंस के लिए उसके लिए प्रिपरेशन जल्द से जल्द स्टार्ट कर सके। So let's begin the session. तो अगर हम बात करें सेट, ये हमारा डी है, तो पहला क्वेश्चन है आपका consider the following statements, the arrival of Babur into India led to, कि बाबर का अराइवल हुआ उसके बाद क्या हुआ, introduction of gun powder in the subcontinent, introduction of arch and dome in the regions architecture, establishment of Timurid dynasty in the region, introduction of cannons in the warfare. कि क्या क्या चेंजेस देखने को मिले। तो बेसिकली क्या है कि जो आपका आंसर होगा इसका होगा ए, थ्री एंड फोर, ये पहले ही आ चुके थे। तो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ टिमुराइड डायनेस्टी हुआ और इंट्रोडक्शन ऑफ कैनन्स हुआ। सो पहला आंसर है आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which among the following port was called as Babul Makkah, gate of Makkah during the Mughal period. तो ये बेसिकली आपका सूरत का पोर्ट था जो कि बहुत ही मेजर ट्रेडिंग पोर्ट था। So answer is A. Ashtapradhan was a council of minister, कि अष्टप्रधान जो कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर थे वो किसके एडमिनिस्ट्रेशन थे? तो बेसिकली ये जो थे आपके मराठा एडमिनिस्ट्रेशन में थे। सो बी आंसर आपका। द नेक्स्ट क्वेश्चन आपका the painting of Bodhisattva Padmapani is located at, कि जो पेंटिंग है बोधिसत्व पद्मपाणि का वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये अजंता में लोकेटेड है। So answer is B. Next question है आपका five, consider the following statements. First question है आपका Fahien was a Chinese pilgrim who visited India during the reign of Harsha. Next question है आपका Hiuen Tsang was a Chinese Buddhist monk who visited during the Chandragupta two. तो ये आपका दोनों स्टेटमेंट गलत है। So answer is none of the above होगा, डी होगा। मैच द लिस्ट करेक्ट करना है आपको कि कौन सा करेक्टली मैच्ड है सिक्स क्वेश्चन नंबर में आपका। तो अगर आप करेक्ट मैच की बात करते हैं आप देख सकते हैं चरक तो ये मेडिसिन से रिलेटेड है आपके, ब्रह्मगुप्त तो ये मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, Varahamihira astrology and Visakha Dutt playwright. So answer is D, six का आंसर डी होगा। Next, who among the following introduce Persian festival Nowruz in India, कि पर्शियन फेस्टिवल नवरोज किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो ये बलबन ने इंट्रोड्यूस किया था। So answer is B.
Next question है आपका क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर अगर एट की हम बात करते हैं, Nathpanthi, Siddha and Yogi were devotional religion popular in, ये बेसिकली नॉर्दर्न इंडिया में काफ़ी पॉपुलर थे। So answer is D. Consider the following statement regarding Wood dispatch of 1854. It recommended English as the medium of instruction for higher studies. Next question है, स्टेटमेंट है, it laid stress on female education and vocational training. कौन सा आपका आंसर होगा? सो आंसर आपका होगा B, both one and two. So answer is B. Next question है question number ten. The Maithili language was started to develop during the reign of which of the following? किनके टाइम में ये स्टार्ट हुआ था मैथिली ज़्यादा? ये बेसिकली ये कर्नाट डायनेस्टी के टाइम में डेवलप हुआ था। So answer is B. Which city serve as capital of ancient kingdom of Magadh during the early Vedic period? तो अर्ली वैदिक पीरियड के दौरान ये राजगिरी था। So answer is D. Next question है आपका question number twelve. Which of the following statement about the Vernacular Press Act is are correct? कौन सा स्टेटमेंट वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के रिगार्डिंग करेक्ट है आपका? It was enacted by Lord Lytton. It came to be known as Gagging Act and the act was repealed by Lord Ripon. तीनों स्टेटमेंट सही है। So answer is C. So twelve का आंसर आपका सी होगा। Which of the following statement about Lord Mayo resolution of 1870 are correct? कि लॉर्ड मेयो का जो रिजोल्यूशन था 1870 का, उसके रिगार्डिंग कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो आप देख सकते हैं it was first step that bifurcated central and provincial finance. Next है provincial government were empowered to administer certain services. It attempted to rectify existing impartiality. It focused on actual needs of the provinces. तो बेसिकली इसमें अगर हम बात करें जो आपका थर्टीन का आंसर होना चाहिए, थर्टीन का आंसर होगा आपका D one and two only. Next question है आपका question number fourteen. Nitisara was an early book on politics was written by, किसके द्वारा ये नीतिसार लिखा गया था? तो ये बेसिकली कमंदका के द्वारा लिखा गया था। So answer is B. Futuhat Alamgiri was written by, ये किसके द्वारा लिखा गया था? ईश्वरदास नागर के द्वारा। So answer is C. According to Chinese sources, Meghavarman the ruler of Sri Lanka sent a missionary to which of the following Gupta king for permission to build a temple at Buddhist temple in Gaya? तो बेसिकली यह समुद्रगुप्त के टाइम में हुआ था। So answer is B. When was Bihar separated from Bengal Presidency under British rule in India? Bengal Presidency से कब सेपरेट हुआ था? तो so 1912। So answer is C. Next question है आपका question number 18. In India art construction of stupa, chaitya and vihara is related to which of the following? तो ये रिलेटेड है बेसिकली आपके बुद्धिज्म से। So answer is B. In the context of Indian handicraft what is Sujni in Bihar? Sujni का क्या है BIHAR में जो BIHAR से रिलेटेड है? तो ये बेसिकली आपका एक टाइप ऑफ एम्ब्रॉयडरी है। So answer is B.
Consider the following statement regarding Vikramshila Vikramshila University in Bihar. It was located in the present day Banka district. नहीं, बांका डिस्ट्रिक्ट तो है नहीं आपका, तो बेसिकली आपका इनकरेक्ट uh, पूछ रहा है। Which of the following above statement are incorrect आपसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। तो पहला तो आपका ऐसे इनकरेक्ट हो गया क्योंकि भागलपुर में it was establish by King Gopala of the Pala, no Dharmapala के द्वारा, तो ये वन एंड टू इनकरेक्ट है। Vajrayana sect of Buddhism flourished here, yes. Other subsects like astronomy, logic, grammar and philosophy we are taught here, yes. तो वन एंड टू आपका इनकरेक्ट पूछ रहा है, सो आपका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following national parks wild life sanctuaries are in Bihar. कौन सा नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो BIHAR में है? सो बेसिकली वाल्मीकि और भीम बांध, क्योंकि दुधवा नेशनल पार्क आपका यूपी में है, सो वन एंड फोर आपका आंसर होगा तो डी। नेक्स्ट है consider the following statement regarding Gangetic dolphin के रिगार्डिंग आपका स्टेटमेंट पहचानना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। The Gangetic dolphin has been categorized as endangered under the IUCN red list. Next है आपका it does not have a crystalline eye lens rendering effectively blind. Navigation and hunting are carried out using echolocation. It has been recognized as India's national aquatic animal. कौन सा इसमें आप करेक्ट है स्टेटमेंट सो आपसे पूछ रहा है, तो आपका अकॉर्डिंग टू दिस आपका आंसर जो होना चाहिए all of the above D होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 23, the other names of river Gandak is, ये रिवर गंडक का दूसरा नाम क्या है? तो रिवर गंडक का दूसरा जो नाम है वो आपका है Narayani. So answer is B. Gold is found in which of the following district? Jamui C. The Triveni canal has been constructed on which of the following? Gandak river. So answer is B. Assertion and reason आपसे पूछ रहा है 26 नंबर क्वेश्चन में कि क्या इसका असर्शन और रीजन है। तो आपका क्वेश्चन है पहला, rich placer deposit of gold are found on the Ghana coast and gold bearing veins are found in Brazil. At some point of time these continent were joined together along the Atlantic Ocean. So both A are and correct and R is the correct explanation of A. So answer is D. Next question है आपका 27, Bihar geographical structure consist of rock system, match the correct. तो आप अगर इसका मैचिंग देखिएगा, चूंकि इसके क्वेश्चन का लेंथ काफ़ी बड़ा है, तो अगर मैं इसका आपको आंसर बताऊँ क्वेश्चन नंबर 27 का, तो क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर होना चाहिए आपका डी। आप देख सकते हैं Dharwar rock system part of old Archaean rock system, Vindhyan rock system है जो आपको सैंडस्टोन लाइमस्टोन वगैरह आपको मिलता है, बी का फोर होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो आंसर होगा डी से 27 का। 28 का Which one of the following is the world's richest region from marine biodiversity perspective, comprising 21 island with estuary, beaches, forest, near shore environment and grasses, coral reefs, salt marshes and mangroves? तो बेसिकली ये है आपका Gulf of Mannar Biosphere Reserve. So answer is D. What is the local time of Thimphu at 90 degree east when Greenwich time 12 noon हो, तो क्या होगा? तो बेसिकली होगा 6 पी एम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following statement is correct, कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट पूछ रहा है आपका। सो 30 का स्टेटमेंट ए ही करेक्ट है, mica is found in Koderma. Next question है आपका 31, question number 31, how many latitudes are there on the globe drawn at 1 degree interval, कितने हैं? तो बेसिकली आपका आंसर है 179। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 32, the average height of the Kosi plain from the mean sea level की मीन सी लेवल से एवरेज हाइट क्या है कोसी प्लेन का? 30 मीटर, 150 मीटर, 300 मीटर। तो ये आपका basically none of the above होगा आंसर 32 का D, none of the above. Next question है 33, on which plateau the Tropic of Cancer and Indian Standard Time intersect each other, यह किस ट्रॉपिक पे इंटरसेक्ट करता है? बेसिकली ये बघेलखंड है, so answer is B. Next question है आपका, which of the following uh, district of which district of Uttarakhand is not situated, is not situated along Tibet boundary? तो तिब्बत बाउंड्री के अलोंग कौन सिचुएटेड नहीं है? तो ये अल्मोड़ा है, so answer is A. Where does the El Nino current flow, कहाँ पे एल नीनो करंट फ्लो करता है? तो बेसिकली ये पैसिफिक ओशियन में फ्लो करता है, तो answer is C. Next question है आपका question number 36, consider the following statements. Lake Victoria is the third largest fresh water lake in the world by surface area. Next question है आपका, it is one of the largest lake of Africa. It is bordered by country Tanzania, Uganda, Rwanda and Kenya. The only outflow from the Lake Victoria is Nile River which exist near Jinja and Uganda. Incorrect आपसे पूछ रहा है, 1 एंड 3 जो है आपका वो इनकरेक्ट है, so answer is C. Consider the following statements regarding heat wave. Heat wave is considered if the maximum temperature of a station reaches at least 30 degree Celsius or more for the plains. Uh, heat wave is considered if the maximum temperature of a station reaches at least 40 degree or above. तो को पूछ रहा है कि आपका करेक्ट कौन है, तो neither one neither two, so answer is C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है 38 आपका मैच करना है आपको, मैच द लिस्ट करना है आपको। 38 का क्या मैच द लिस्ट होगा आपका? 38 का आंसर है डी, ए का 3 होगा, Christopher Clee, Jacques Cartier France, Sir Drake United Kingdom and Frederick Magellan Portugal. Next है 39 इमिरेट्स ऑफ यूएई, कौन कौन से हैं इमिरेट्स यूएई के? तो ये हैं Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah, Ras Khaimah. तो आंसर इज डी। नेक्स्ट है the river Subarnarekha originate from which of the following village, कहाँ से ये ओरिजिनेट होता है? तो ये बेसिकली ओरिजिनेट होता है नगरी से, आपका सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the specification required for a community to be declared as a scheduled tribe, कौन सा स्पेसिफिकेशन रिक्वायर होता है? तो आप देख सकते हैं indication of primitive traits, distinctive culture, shyness of contact with community at large, backwardness and geographical isolation. तो 41 का जो आपका आंसर होना चाहिए वो D, all of the above होना चाहिए। From which country the Indian constitution has taken reference from fundamental right, तो ये यूएसए है। Untouchability is abolished by which article of the Indian constitution? Article 17। Next question है आपका the authority to determine the number of जजेस in a high court rest with which of the following, ये किसके पास में रहता है अथॉरिटी? तो ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास में रहता है। So answer is D. The fifth schedule deals with governance and protection of the interest of which of the following specific groups, तो ये आपका शेड्यूल ट्राइब्स है। So answer is B. In which case did the Supreme Court of India give first time the doctrine of basic structure? Kesavananda Bharati case. So answer is B. Next है आपका match the following political parties and their establishment year, तो आपका जो इसका आंसर है आई थिंक क्वेश्चन नंबर 47 का जो करेक्ट आंसर आपका है वो है आपका 41, 47 का डी आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 48, under which article the speaker can allow any member of the house to speak in his her mother tongue, किस आर्टिकल में है? तो 121 क्लॉज 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका consider the following statement about collegium system, तो आपका अगर फोर्टी, ये चूंकि बहुत बड़ा आंसर लेते तो आपको इसमें ऑप्शंस नहीं दिख रहे होंगे, तो इसका मैं डायरेक्ट आपको आंसर बताता हूँ। तो इसका जो आंसर होगा आपको वो होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका consider the following statement regarding forty second amendment.
of the Indian constitution. तो 50 की जो आपका क्वेश्चन है, अगेन इसका क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए 50 नंबर क्वेश्चन का, वो आपका इन, चूंकि इनकरेक्ट पूछ रहा है आपसे 50 में, तो इसका आंसर होगा इनकरेक्ट में बी। आप देख सकते हैं अगर आप स्टेटमेंट देखना चाहें तो सेकंड जो आपका है it added eight fundamental duties to the constitution, नहीं टेन फंडामेंटल ड्यूटीज थे इनिशियली। उसका थर्ड स्टेटमेंट है it added new directive principle that is article 39, 43 and 47, incorrect पूछ रहा है, सो आपका आंसर होगा 50 का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 51, consider the following statement regarding insolvency and bankruptcy. Insolvency क्या है और बैंक्रप्सी क्या है? तो अगर अगेन ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट्स क्वेश्चंस का है तो आपको ऑप्शंस दिखेगा नहीं। तो 51 का जो आपका करेक्ट आंसर है वो है ओनली बी, मतलब ओनली फोर स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका in which year was the industrial policy resolution was adopted? तो ये 1956 में अडॉप्ट किया गया था। Answer is D. Next question है आपका consider the following statement about the production linked incentive scheme. Question number 53 का अगर आप आंसर की बात करें तो इसमें अगेन जो आपका आंसर होना चाहिए, चूंकि इनकरेक्ट पूछ रहा है 56 में, तो आपका आंसर होगा, आपसे पूछा जा रहा है इनकरेक्ट, तो 56 का इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वन एंड फोर, क्योंकि इनकरेक्ट पूछ रहा है, I am sorry incorrect पूछ रहा है, तो टू एंड फोर जो है वह इनकरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 57, 57 सॉरी 53, 53 के बाद 54, 54 में स्वामित्व स्कीम से क्वेश्चन है। तो स्वामित्व स्कीम के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है, सो आपसे पूछा जा रहा है। वेट, जो आपका 53 का जो आंसर था, सॉरी 53 का जो आंसर है वो आपका है सी, इनकरेक्ट पूछ रहा था। Now 54 we have the question regarding Svamitva scheme. Svamitva scheme के रिगार्डिंग क्या करेक्ट आपसे अगेन इनकरेक्ट पूछ रहा है स्वामित्व स्कीम के रिगार्डिंग, तो लिखा जाए it is central sector scheme under ministry of mines. This scheme seeks to create जो geo positioning infrastructure like coarse network benchmark location, provide five centimeter level accuracy, CORS means cross resolution, and the scheme is a reformative step towards establishment of clear ownership of property in rural inhabited area by mapping land parcel using drone technology. So आपको इसमें इनकरेक्ट पूछ रहा था 54 में, सो आपका इनकरेक्ट जो स्टेटमेंट है वन एंड थ्री है, तो आपका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 55।
Which of the following is consequences of invoking article 356, uh, sorry, 360 declaration of financial emergency? तो फिफ्टी, आपका जो 55 का जो करेक्ट आंसर होगा, the president may order the state to reduce the salary allowances of all or any class of employees serving in the connection with the state affairs. Money bills or other financial bills passed by state legislature are not required to be reserved for the consideration of the president. Uh, next question, uh, इसका जो आंसर आपका नेक्स्ट स्टेटमेंट है आपका, the president can issue direction for the reduction of salary allowances of a all or any class of employees serving in connection with affairs of the union including judge of Supreme Court and High Court. Yes. Uh, next आपका स्टेटमेंट है, the money bills or other financial bills are to be reserved for the consideration of the president after. Uh, yes, आपका आंसर होगा इसका सी। तो आपका 55 का आंसर सी होगा। Which of the following factors could potentially contribute to stagflation in Indian economy? So 56 का जो आपका आंसर होना चाहिए, आई थिंक दिस इज 56 का आंसर होगा आपका high inflationary pressure due to increase, yes, declining industrial production, sluggish economic growth, yes, decrease in aggregate demand and consumer spending, appreciation of domestic, ये आपका आंसर सी होना चाहिए। As per economic survey 2023, which of the following statement describe the trend of foreign direct investment? तो अगर हम बात करें 57 क्वेश्चन नंबर का, तो 57 का आंसर होना चाहिए ओनली 4 आपका आंसर है, तो answer is C. Next question है, what is the current population of Gaya district of Bihar? कि BIHAR में गया डिस्ट्रिक्ट का करंट पॉपुलेशन कितना है? तो ये एक बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन BPSC ने पूछा है, तो ये है आपका five crore ninety five lakh ninety eight thousand, ये आपका आंसर है D. Which of the following statement about non plan expenditure of central government is correct? Non plan expenditure में क्या है? The expenditure in on interest payment, so आपका आंसर होगा सी। नेक्स्ट है आपका question number 60, which of the following is not true about globalization and its impact on India? कि कौन सा ट्रू नहीं है? तो increase in export is greater than increase in import. Yes, it has led to great flow of foreign direct investment, it has expanded trade in goods and services. कौन करेक्ट नहीं है पूछ रहा आपसे, सो आपका आंसर होगा ए, क्योंकि अभी भी हमारा जो इंपोर्ट है वो ज़्यादा है compare to export. Consider the following statement about the latest development in union government finance, कि यूनियन गवर्नमेंट फाइनेंस में क्या क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं उसके रिगार्डिंग आपको क्वेश्चन दिया गया है। Fiscal deficit of the union government had reached 9.2% of GDP during pandemic. Fiscal deficit has moderated to 7.7% GDP in financial year 2022. The revenue collection over the last two years has gone down, तो ये डाउन हो गया है। तो आपका जो आपका क्वेश्चन नंबर 61 है उसका आंसर है आपका ओनली सी।
मतलब ओनली वन स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, बाकी आपके रॉन्ग स्टेटमेंट्स। नेक्स्ट है आपका foreign exchange reserve of RBI include which of the following. इसमें कौन कौन से इंक्लूड है? इसमें सभी इंक्लूड है, तो answer is D. Consider the following statement regarding rules of origin. Rules of origin के रिगार्डिंग आपका स्टेटमेंट देखने हैं, तो आप देख सकते हैं rules of origin are the criteria need to determine national source of a product. Yes. Rules of origin help the custom agencies to know what regulation fee apply to the product. These are used for the purpose of trade statistics. Their importance is derived from the fact that duties and restrictions in several cases depend upon the source of import. Yes, all of the above statements are correct. So answer is D. So आपका 63 का आंसर होगा D. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 64. Consider the following about uh, statements about infant mortality rate. It is the probability of dying between birth and exactly 1 year of age expressed per thousand live birth. तो ऐसा तो ये बिल्कुल नहीं आपसे करेक्ट पूछ रहा है, ये तो गलत है आपका। Infant mortality rate in India इतना, in 2019 infant mortality rate is 30 as per the इतना survey, the highest mortality infant mortality rate in Uttar Pradesh. Only आपका स्टेटमेंट 2 एंड 3 करेक्ट है, सो आंसर होगा बी 64 का। नेक्स्ट है human capital formation as a concept is better explained in terms of process which enables. Human capital का फॉर्मेशन का क्या मतलब है? तो बेसिकली इसका जो अगर हम बात करें individuals of a country to accumulate more capital, no, increasing the knowledge, increasing the skill level. So अगर हम इसकी बात करें सो आपका आंसर होना है 65 का B, 3 and 4, increasing the skill level, increasing the knowledge, skill and capacity of the people of the country. So answer is B. Next question है आपका Buxar movement in Bihar during 1937-38 was organised by, किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया था? स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा। Answer is B. Consider the following 67 का आंसर क्या होगा कि इसका क्रोनोलॉजी आपको बताना है कि कौन पहले हुआ कौन बाद में हुआ। तो सबसे पहले हम बात बोले तो हम पहले तो मॉर्ले मिंटो, सबसे पहले अगर हम बात करें कि पहले कौन हुआ था आपसे, तो सूरत स्प्लिट हुआ पहले 1907, Morley Minto reforms, after that we have home rule movement and Kheda Satyagraha. तो सबसे पहले आपका होगा 2 4 1 एंड 3, 2 4 1 3, 2 4 1 3 आपका आंसर होगा ए, 2 4 1 3, 67 का आंसर होगा A. Lord Lytton is not associated with which of the following 68, तो ये एल्बर्ट वेल से एसोसिएटेड नहीं थे क्योंकि उस समय लॉर्ड रिपन आ चुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 69, which treaty was signed after the battle of Buxar? Treaty of Allahabad. Dutch establish First India Company in Patna in which year? 1632. So answer is A, 70 का ए। नेक्स्ट है in which of the following movement did Mahatma Gandhi make use first hunger strike as a weapon? सबसे पहले ये हंगर स्ट्राइक कहाँ पे हुआ? ये अहमदाबाद स्ट्राइक में हुआ था। So answer is B.
Quit India movement in 1942 witnessed a significant contribution from leaders of Bihar, which prominent Bihari leader was known as Bihar Kesari and actively participated in this. तो Bihar केसरी के नाम से बेसिकली जाना जाता है आपको श्री कृष्ण सिंह को। Answer is A. In response to the mass migration of Champaran movement, the British government took which step to address the issue? कौन सा स्टेप्स लिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, तो आप देख सकते हैं। तो बेसिकली इन्फोर्स किया गया था curfew and imposed martial law, declared Champaran independent, instituted the Champaran Agrarian Committee. So answer is B. Next question 74 आपको मैच करना है। तो सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी की हम बात करें तो गोपाल कृष्ण गोखले हैं। क्वेश्चन नंबर 74 है आपका। इसके बाद अगर हम बात करें तत्वबोधिनी सभा की हम बात करते हैं तो ये देवेंद्रनाथ टैगोर से रिलेटेड है। आत्मीय सभा केशव चंद राजा राम मोहन राय से रिलेटेड है। सो आंसर आपका डी है 74 का। नेक्स्ट है आपका 75, Ambabai a women freedom fighter belong to which of the following states of India? ये आपके कर्नाटका से बिलोंग करती है। So answer is B. Who among the following was not the member of cabinet mission? कौन कैबिनेट मिशन के मेंबर नहीं थे? सो आपका जो आंसर है 76 का वो है ए, जे एफ एंड्रयू नहीं थे। So answer is A. Next question है आपका 77, the Indian National Congress was founded on the basis of safety valve theory to protect the British government from threats, which later which leader said this? तो ये कहा गया था बेसिकली लाला लाजपत राय के द्वारा। So answer is B. In which of the following Indian National Congress session the resolution related fundamental right were passed for the first time? तो ये कराची सेशन में हुआ था 1931 में सरदार पटेल के अध्यक्षता में। So answer is A. Next है 79, which of the following were the reason for the failure of revolt of 1857? The military superiority of the British. Okay, next है आपका the rebel did not have a unified program and ideology, there was lack of support from all section of society. तो आपका जो आंसर होना चाहिए वो होगा C, all of the above. The cook from Bihar who saved Mahatma Gandhi, ये आपका रिपीटेड ही क्वेश्चन है आपका सिक्सटी एट्थ BPSC सो सो ये बर्तक मियान है। So answer is B. Next question है आपका, यहाँ से अब आपको रीजनिंग वगैरह स्टार्ट हो रहा है तो मैं आपको डायरेक्टली आपको इसका आंसर्स बता जाता हूँ। 81 का आंसर है आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका find the odd pair among the following. 82 का जो आंसर है आपका वो है सी, सोनोबरी एंड सूर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 83, what could come in place of question mark in the following number series. तो 83 का जो आपका आंसर होना चाहिए वो है 182 ए।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 84, select the missing number from the given alternative. इसमें से कौन सा मिसिंग नंबर होगा? तो 84 का जो आपका आंसर है वो है 77 ए। नेक्स्ट है आपका 85। तो 85 का अगर अगेन आपको कंक्लूजन निकालना है, स्टेटमेंट दिया हुआ है कौन कौन सा कंक्लूजन सही होगा, तो 85 का जो आपका बेसिकली आंसर है वो है आपका answer C, neither one neither two follow the statements. इसमें सिंपल सा कह रहा है, आप स्टेटमेंट पढ़िएगा आपको पता चल सकता है। सो आंसर आपका सी है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in a code language if great is written इतना and monk is written इतना, how will vigorous will be written. So 86 का जो आपका आंसर है वो है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, 87 का अगेन आपका आंसर है C. After that we have question number 88, 88 का आंसर है आपका सी है 5.34। After that 88 we have question number 89, 89 का आंसर है बी। 90 का जो आपका आंसर होगा वो है 90 का आंसर आपका सी, 90 का आंसर सी है। अब बात करते हैं हम question number 91, which of the following is are computer language. इसमें कौन कंप्यूटर लैंग्वेज है? क्वेश्चन नंबर 91 की बात कर रहे हैं तो all of the above, Cobra, Python, SQL, Java सभी को आपका ये लैंग्वेज है। सो आंसर डी होगा। What is the full form of GPT in chat GPT? Recently in news क्या था इसका फुल फॉर्म? इसका फुल फॉर्म था generative pre trained transformer. So answer is C. Next question है आपका 93, which of the following are not the taste of the tongue. इसमें टंग का कौन सा टेस्ट नहीं है? तो ये बेसिकली बिटर एंड आपका कह सकते हैं पंजेंट जो है वो सॉर नहीं है। सो आंसर होगा आपका बी 93 का। Which of the following pairs are correctly matched, कौन में कौन सा पेयर जो है वो करेक्टली मैच्ड कर रहा है? तो आपका 3 एंड 4 करेक्टली मैच है। Dyspnoea, shortness of breath, insomnia, partial और full loss of smell. So 3 and 4 only correct है, आपका आंसर होगा ए। 94 का आंसर होगा A. In the universe what are the pulsars? Pulsars क्या बेसिकली क्या होते हैं? तो pulsars basically are rotating neutron stars. 95 का A. In the context of lab grown diamond what is used as a diamond? Lab grown diamond में ग्रेफाइट यूज होता है, answer is B. What is the fibre use to make bullet proof jackets? कौन सा फाइबर होता है? ये केवलर होता है, so answer is C. What are the full form of H M X? H M X का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी होगा only high melting explosive, answer is only B 98 का। What is the name of the Tesla humanoid robot? Again ये भी आपका रिपीटेड है, 68th BPSC में भी ये पूछा गया था। तो 99 का जो आंसर आपका वो है सी, ऑप्टिमस।
What are the Manhattan Project? Manhattan Project क्या है? तो बेसिकली एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट अंडरटेकिंग है that produce first nuclear weapon. So answer is D. Next है आपका 101 कि कौन सा इमेज कहाँ पे फॉर्म होगा। The image form by concave mirror is real inverted and of same size as that of the object. The position of the object should be, क्या पोजीशन होगा ऑब्जेक्ट का? तो 101 का at the centre of curvature होगा। सो आंसर का आंसर जो होगा 101 का वो ए होगा आपका। नेक्स्ट है photo electric cell is a device which क्या करता है, ये कन्वर्ट करता है लाइट एनर्जी को into electric energy. So answer is C. Next question आपका 103, the amount of solute present per unit volume of per unit mass of solution solvent is also known as in chemistry. इसमें केमिस्ट्री में इसे क्या कहा जाता है? तो basically concentration of solution. So answer is C. How do Covid vaccine stimulate immune response? कि कोविड जो वैक्सीन है वो कैसे करते हैं स्टिमुलेट? तो by introducing a harmless piece of SARS COVID virus. So answer is one second का 103 का आंसर सी है। 104 का आंसर होगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following liquids is a bad conductor of electricity? तो lemon juice, orange juice, salt water, none of the above. D का एक सौ पाँच का होगा answer D, none of the above. DNA double helix structure was discovered by किसके द्वारा double helix structure? James Watson and Francis Crick. So answer is D. Next है two object of different masses falling freely near the surface of the moon would undergo a change in inertia. तो वो have same velocity at any instant, because वहाँ पे अगेन उसका ग्रेविटी होता नहीं है तो उसमें कोई फर्क वेलोसिटी पे पड़ेगा नहीं। So answer is B. Next है आपका 108, how do vector vaccine work to provide immunity? की वेक्टर वैक्सीन जो है आपको कैसे इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं? By placing the virus in a modified version of a direct different virus. So answer is B होगा, 108 का बी होगा। नेक्स्ट है the process that continually adds new crust is sea floor spreading. ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपका। Theory states species of the earth crust are constant slow motion driven by movement in the mantle is called plate tectonic theory. So answer is B. Next question है आपका question number 111, what is the expanded form of mRNA that is been widely discussed since beginning of the pandemic? तो mRNA का फुल फॉर्म होता है messenger ribonucleic acid, messenger RNA short form में। 112 क्वेश्चन नंबर है आपका 112, an AC current can be produced, AC current can be produced by B transformer dynamo. Current density is, so answer आपका 113 का होगा, current density is a vector quantity. So answer 113 का बी होगा आपका। 114 का जो क्वेश्चन आंसर होगा आपका, what is the basis of most useful classification of medication in medical chemistry? तो बेसिस क्या हो सकता है? तो बेसिकली है molecular target. So answer is B. Which of the following slows down the reaction rate? कौन सा रिएक्शन रेट को स्लो कर, कर सकता है? तो अगर हम बात करें रिएक्शन को स्लो कौन कर सकता है, तो बेसिकली रिएक्शन को स्लो कर सकता है Heterogeneous catalyst, homogeneous catalyst, catalytic converter, none of the above. So 115 का आंसर होगा none of the above. D. Input and output nerves at meet at, कहाँ मीट करते हैं? Heart, central nervous system, liver, none of the above. D, none of the above. Which of the following technology will be enabled by 5G mobile communication? कौन सा टेक्नोलॉजी इनेबल किया जाएगा? तो ये इसमें सभी इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो, आईओटी हो, या एज कंप्यूटिंग हो, नेटवर्क स्लाइसिंग हो, या फिर क्लाउड कंप्यूटिंग हो, सब होगा। सो आंसर होगा आपका सी 117 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 118 का, मैच द फॉलोइंग आपको करना है। सो आपका मैच द फॉलोइंग में अगर इसका आंसर हम बात करें तो ए का है टू कैसानी सैटर्न का है, जूनो जुपिटर है, सी का जो आर्टेमिस है वो मून है, और बेराटस वेनस। सो आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 119, मैच द फॉलोइंग, कि कौन कौन सा मैच करना है आपको। अगेन 119 में बी होगा आपका आंसर। लिनेन एक्स प्लांट है आपका, कोयर कोकोनट है, मोहेर, अंगोना गोट और down feathers of duck. Consider the following statements. Next है आपका 120 का जो आंसर है आपका वो है करेक्ट पूछ रहा है आपसे, both 1 and 2। Taeniasis is an intestinal infection caused by three species of tapeworm, Taenia solium, Taenia saginata and Taenia asiatica. When cysts develop in the brain, the condition is referred to as neurocysticercosis NCC. Answer is A. What is the name of deep sea submersible that imploded during an underwater voyage in Titanic? तो बेसिकली ये जो था आपका टाइटन था। So answer is C. Footwear, और ये आपको मैच करना है कौन सा फैशन किससे रिलेटेड है। तो अगर आप 122 की मैं बात करूँ तो आंसर होगा आपका A. After that which where did the former president of US give his interview recently? तो ये रिसेंटली इन्होंने जो इंटरव्यू दिया है वो आपको दिया है एथेंस में। So answer is B. In the context of sports which of the following pairs is are correctly match? कौन सा करेक्ट मैच है स्पोर्ट्स के सेक्शन में? अगर तो 124 का मैं आंसर का बात करूँ तो ये 2 एंड 4 होगा, आंसर होगा आपका सी। 2 एंड 4 आपका करेक्ट मैच है। जैसे आप देख सकते हैं Venus rose water disc Wimbledon trophy women and Australian Open women Daphne Akhurst Memorial Cup, ये दोनों करेक्ट हैं। नेक्स्ट है आपका the Ministry of Home Affairs has completed the mother tongue survey of India in November 22 with field videography of the country in how many language? ये कितने लैंग्वेज में था बेसिकली ये सर्वे जो था, तो ये आपका 576 लैंग्वेज में था। So answer is B. Next है which state government launch the state level committee for vulture conservation proposed by national action plan for protection of vultures in India? ये किसने किया है? ये तमिलनाडु ने अभी रिसेंटली किया है। So answer is D.
Ten captive bred Asian giant tortoise, one of the largest tortoise species in mainland Siberia, recently released into which national park? किस नेशनल पार्क में से रिलीज किया गया? तो यह नटांगे की नेशनल पार्क में रिलीज किया गया। सो आंसर इज डी 127 का। उसके बाद है 128, which country has recently reaffirmed Arunachal Pradesh and is integral part of India? किस कंट्री ने कहा? तो ये यूएसए ने रिसेंटली कहा है। सो आंसर इज डी कि अरुणाचल प्रदेश जो इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है। India Rudrankksh Bala Saheb Patil won the medal in 10 metre I S S F, कौन सा मेडल जीता है? तो ये गोल्ड मेडल जीता। So answer is C. The National Education Policy 2020 emphasizes the integration of vocational education into mainstream education from which grade? तो ये सिक्स ग्रेड से है। So answer is D. India signed the economic cooperation and trade agreement with which country? तो रिसेंटली ये इंडिया जो साइन किया है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ साइन किया। So answer is A. The Plain Language Act was passed by which of the following country recently, which require government official to use simple and easily understandable English language in official website and documents? तो ये बेसिकली अभी न्यूजीलैंड के द्वारा पास किया गया है। तो आंसर होगा आपका बी। 133 का मैं बात करूँ, Tilara demi fossils of the world's first plant pollinator called Pteradis were discovered recently in which country? ये कहाँ पे डिस्कवर किया गया है? ये अभी रसिया में डिस्कवर किया गया। So answer is B. Next है लिस्बन डिक्लेरेशन किससे रिलेटेड है? तो बेसिकली 134 का आंसर होगा आपका बी, ओशियन से रिलेटेड है। Which of the following animals was not known to the people of Indus Valley Civilization? 135 का आंसर की बात करें तो बी है horse. Which of the following is not a UNESCO World Heritage Site? 136 का India Gate is not a world UNESCO World Heritage Site के लिस्ट में नहीं है। सो आंसर होगा आपका ए। कॉन्सेप्ट ऑफ डायरेक्टिव प्रिंसिपल कहाँ से बोरो किया गया? तो आयरलैंड, ए। उसके बाद 138 का हम बात करें, Sikkim became a full fledged state of India in which year? तो ये 1975 में। Which among the following currency is the costliest? कौन सा कॉस्टलीस्ट करेंसी है? तो ये पाउंड स्टर्लिंग है, answer B. Bihar government has plan to make state pollution free by reducing carbon emission by which year? ये होगा आपका 2024 तक। सो आंसर होगा ए। 141 की हम बात करें, in the context of ship brick tourism, ship bricks in Indian water have been exploded at Sunchi Reef, Amisola and Grande Island. Where are these locations? ये लोकेशंस कहाँ पे हैं? तो बेसिकली ये जो अभी हुआ शिप ब्रिक टूरिज्म जो इवेंट हुआ है, तो ये आपका कॉस्ट ऑफ कोस्ट ऑफ गोवा पे हुआ है। सो आंसर होगा D. G twenty members represent around eighty five percent of global G D P, one forty, ठीक है, about fifty percent of global trade, नहीं ये इनकरेक्ट है आपका। About two third of the world population, yes, one and three correct है, तो आंसर होगा A. What is the who is the head of Russia's Wagner mercenary group? ये रिसेंटली न्यूज में था, ये एवांगे प्रिगोजिन है जो इसके हेड है। सो आंसर होगा आपका ए। 144 का जो आंसर होगा, the global gender gap report is released by, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा रिलीज किया जाता है। सो आंसर होगा बी।
145 which one of the following statement regarding Queen Elizabeth II of the United Kingdom is correct? तो 145 का जो बेसिकली आपका आंसर है कि पूछ रहा है कि करेक्ट कौन है। तो अगर बात करें तो she reigned for seventy years and died at the age of 96। So D आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। What was the theme of Defence Expo 2022 held in Gujarat? इसका थीम क्या था डिफेंस एक्सपो का? तो बेसिकली हम बात करें 146 का जो थीम था India the emerging defence manufacturing hub, D. The three day celebration of Thadingyut festival is celebrated in which country? ये किस कंट्री में सेलिब्रेट किया गया? तो ये म्यांमार में रिसेंटली सेलिब्रेट किया गया था। So answer is C. White House के रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट है, Address of White House is eighteen hundred Pennsylvania Avenue. It is the official resident workplace of US President of USA. On November 1, 1800, James Adams became the first president to take in residence building. It is the symbol of American democracy. तो 148 का जो आपका आंसर है वो है C. 2, 3 and 4 are correct. After that 149 की मैं बात करूँ, नेट मीटरिंग किसके कंटेक्स्ट में है? तो ये बिलिंग मैकेनिज्म है for solar energy by consumers for the electricity they add to the grid. So B. Next question है आपका 150, 150 की अगर हम बात करें तो 150 का जो आपका आंसर है, मैच द फॉलोइंग पूछ रहा है आपसे, 150 का जो आंसर है वो है आपका D, magenta red and blue, teal आपका होगा blue green and white, महबूब ये आपका होगा blue red and white, cyan ये आपका होगा ग्रीन एंड ब्लू। तो 150 का आंसर डी। तो स्टूडेंट्स आपने देखा कि जो BPSC 69 PT का जो क्वेश्चन था इसे इजी तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जो BPSC अपना ट्रेंड चेंज कर रही है वो ट्रेडिशन बेस्ड क्वेश्चंस नहीं पूछ रही है और आपको इन डेप्थ करंट अफेयर्स पूछे जा रहे हैं। तो जिनका स्टूडेंट्स का गया है अच्छा एग्जाम वो भी प्रिपेयर करें और जो मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट स्टेप आप तैयार करें और अपने आप को और अच्छे से प्रिपेयर करें। तो ये था 69th BPSC PT का सेट डी का एक्सप्लेनेशन। आई होप अब आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि आपको कितने मार्क्स आ रहे हैं और आप आगे का प्रिपरेशन के लिए स्टार्ट कर से करें यहाँ से। तो that's all for today, thank you.